मुद्रा मुद्र धातु से बनी होती है, जिसका अर्थ होता है प्रसन्नता। आत्मशक्ति के अभिव्यक्ति का साधन है मुद्रा। हम ईश्वर से प्रार्थना भी करते हैं या हमें कोई मिले तो हम सर्वप्रथम उसे प्रणाम करते हैं, अर्थात अपनी आंतरिक प्रसन्नता को अभिव्यक्त करते हैं। कहा गया है, नास्ति मुद्रा समम किंचित सिद्धि सिद्धिदम क्षितिमंडले, अर्थात मुद्रा के समान सिद्धि प्रदान करने वाला इस धरती पर और कोई नहीं है। सामान्य रूप से मुद्रा के दो अर्थ बतलाए गए हैं। प्रथम है मुद्रा अर्थात रुपया पैसा। दूसरा अर्थ होता है शरीर की शारीरिक स्थिति। रुपया विनिमय का साधन है, रुपए से आदान प्रदान होता है। ठीक उसी प्रकार संपूर्ण ब्रह्मांड में सूक्ष्म ऊर्जा विद्यमान होती है। सूक्ष्म ऊर्जा का आदान प्रदान यौगिक मुद्राओं के द्वारा संपन्न होता है। तो आइए आध्यात्मिक अर्थों में जब हम कथक कुचिपुड़ी नृत्य भी देखते हैं तो मुखमंडल की विशेष भावभंगिमा जब नृत्यांगना लगाती है तब वह अपनी मुद्रा ईश्वर के प्रति समर्पित करती है, अपने आंतरिक भावों को, विभिन्न तरह के भावों को ईश्वर के सम्मुख प्रस्तुत करती है। यह भी एक मुद्रा का भाग है। मुद्रा अगर हम समझें तो मुद्रा एक स्विच बोर्ड की तरह है। जैसे हमें पंखा चलाना है तो हम पंखे का ही स्विच ऑन करेंगे, यदि हमें ट्यूबलाइट जलाना है तो हम ट्यूबलाइट का ही स्विच ऑन करेंगे। अर्थात जिस उद्देश्य की पूर्ति के लिए हमें जो कार्य करना है, जिस मुद्रा को हम लगाएंगे वह उसी उद्देश्य की पूर्ति हमारे समक्ष करेगी, जिससे हमारा शारीरिक मानसिक विकास होता है और आध्यात्मिक उन्नति होती है। हठ योगिक ग्रंथों में मुद्रा के दो प्रकार बताए गए हैं। पहला प्राणायामिक मुद्रा, जिसे यौगिक मुद्रा भी कहते हैं। दूसरा है अप्राणायामिक मुद्रा, जिसे हस्त मुद्राएं कहते हैं। आइए हम प्राणायामिक मुद्रा के बारे में समझें। गुरु गोरखनाथ जी गोरख संहिता में लिखते हैं कि ये जो प्राणायामिक मुद्राएं हैं ये उच्च स्तरीय योग साधकों के लिए बताई गई है। इनमें तीन चीज़ों का अवलंबन लेता है। प्रथम आसन, द्वितीय प्राणायाम और तृतीय बंध। जब हम इन तीनों को एक साथ लगाते हैं तो वह यौगिक मुद्रा कहलाती है, जिनका मूल उद्देश्य कुंडलिनी शक्ति को जगाने में सहायता प्रदान करता है। कहा गया है कि यह किसी गुरु के संरक्षण में ही करना चाहिए या अपनी पात्रता के अनुसार ही करें इसे। इस मुद्रा के विभिन्न प्रकार है जिनका हठ प्रदीपिका में वर्णन कहा गया है। कहा गया है महामुद्रा महाबंध महाबंधश्च खेचरी।
तो नासिकाग्र मुद्रा, शक्ति शक्तिचालिनी मुद्रा। आइए हम यौगिक मुद्रा का एक अभ्यास हम कर चुके हैं अश्विनी मुद्रा के माध्यम से। दूसरा अभ्यास है खेचरी मुद्रा। खेचरी मुद्रा के लिए सहज स्थिति में बैठ जाएं, मेरुदंड सीधा रखें, दोनों हाथों को ब्रह्मांजलि मुद्रा में लगा लें इस तरह से। अब जीभ की उल्टा कर अपने तालु से स्पर्श करें, धीरे धीरे उसको सहलाएं। जब हम यह प्रक्रिया अपनाते हैं तो हमारे ग्रंथों में उल्लेखित है कि जो दिव्य अमृत रस टपकता है उसका हम रसास्वादन करते हैं, जिससे हमारे शरीर में जीवनी शक्ति का विकास होता है। बच्चों के लिए खेचरी मुद्रा बहुत ही अधिक लाभकारी है, जिनमें एकाग्रता की कमी है, जिन्हें पढ़ाई में मन नहीं लगता है या जल्दी थक जाते हैं, वह खेचरी मुद्रा लगाकर यदि अध्ययन अध्यापन करें तो उन्हें बहुत अधिक लाभ होता है, कार्यकुशलता बढ़ती है। आइए हम अगला आगे के क्रम में चलते हैं। अप्राणायाम मुद्रा, हस्त मुद्रा। हस्त मुद्राएं बहुत ही सहज, सरल, सुलभ और जन साधारण के लिए बहुत ही अच्छी बतलाई गई है। इसे हर व्यक्ति आसानी से कर सकता है। यह सभी के लिए सहज और सरल है। आसन की सहज अवस्था में, जिसमें प्राणायाम के बिना दृष्टि को एक स्थान पर स्थिर रख कुंडलिनी की प्रचंड शक्ति को जागृत किया जा सके, वह हस्त मुद्रा कहलाती है। इसके अंतर्गत विभिन्न तरह की हस्त मुद्राएं आती हैं, जिनका वर्णन हम अभी करेंगे। समझ लें कितने समय करना है, कब करना है, कैसे करना है। ग्रंथों में हस्त मुद्राओं का समय 45 मिनट, 45 मिनट्स दिया गया है। साथ ही कहा गया है दो प्रहर, प्रातः एवं सायं, खाली पेट इसे करें तो सर्वोत्तम लाभ होता है। यदि कोई रोग है या किसी कारणवश यदि आपको आवश्यकता है तो आप इसे तीन समय भी कर सकते हैं। ये ध्यान रखिए कि आपको 10 मिनट करके छोड़ नहीं देना है, कम से कम 45 मिनट या फिर 25 से 30 मिनट इनका उल्लेख किया गया है कि लंबे समय तक जब आप मुद्रा का अभ्यास करते हैं, वह भी श्वास प्रश्वास के साथ, आप श्वास ले रहे हैं, श्वास छोड़ रहे हैं, उसके प्रति सजगता अपनाते हैं तो बहुत अधिक लाभकारी होती है। तो आइए हम सर्वप्रथम सबसे सरल मुद्राओं के बारे में समझेंगे। इन मुद्राओं के अंतर्गत हम पंच तत्व और पंच प्राण के बारे में हम समझेंगे। कहा गया है, हम सभी को विदित है, यथा पिंडे तथा ब्रह्मांडे। जैसा ब्रह्मांड में पंचतत्व विद्यमान है, ठीक उसी प्रकार हमारे शरीर में भी पंचतत्व विद्यमान है। कहा गया है कि जब ये पंचतत्व साम्य अवस्था में होते हैं तभी हम स्वस्थ होते हैं। ये पंच प्राण यदि सामा सामान्य अवस्था में होते हैं तो हम स्वस्थ होते हैं, लेकिन जब पंच तत्व घट या बढ़ जाए तब हमारे भीतर विकार उत्पन्न होने लगते हैं, हमारा शरीर अस्वस्थ होने लगता है। जैसे आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी, ये पांचों तत्व यदि असंतुलित हो जाएं तो रोग का कारण करते हैं। लेकिन हमारे प्राचीन ग्रंथों में ऐसा मुद्राओं के बारे में उल्लेख किया गया है कि आप मुद्राओं का अभ्यास से इन पांचों तत्वों को, इन पांचों प्राणों को संतुलित कर अपने स्वास्थ्य को बनाए रखते हैं और दीर्घायु जीवन जी सकते हैं। तो आइए सर्वप्रथम हम सबसे सरल ज्ञान मुद्रा के बारे में करें। इसके लिए आपको अंगुष्ठ और तर्जनी इन दोनों के अग्रभाग को मिलाकर मिला लें। शेष तीन उंगलियां सहज स्थिति में रहें। आपको प्रेशर नहीं देना है, सहजता से बस आपको स्पर्श कराना है। कहा गया है, किर्लियन फोटोग्राफी में ऐसा कहा गया है, जब हम फोटोग्राफी लेते हैं तो हमारे हाथों की पोरों से हमेशा ऊर्जा निकलती रहती है। तो जैसे ही हम अलग-अलग उंगलियों को एक दूसरे से स्पर्श कराते हैं, जैसे हमने तर्जनी को अंगुष्ठ से स्पर्श कराया तो ऊर्जा कन्वर्ट होती है, ऊर्जा रूपांतरित होती है और हमें इष्ट लक्ष्य की प्राप्ति होती है। इस मुद्रा को आप एक हाथ से भी कर सकते हैं, दूसरे हाथ से आप माला जप भी कर सकते हैं। नेत्र बंद रहें, सहज स्थिति में लंबी गहरी श्वास प्रश्वास आप लेते रहें। इस आसन से एकाग्रता का विकास होता है। जिन्हें सिर दर्द की समस्याएं हैं, सिर दर्द ठीक होता है। अनिद्रा, क्रोध, मस्तिष्क चिड़चिड़ापन, स्मरण शक्ति तेज होती है, सभी में यह बहुत ही अधिक लाभकारी है। आइए अलग-अलग मुद्राओं के बारे में हम जानें। उसके लिए सर्वप्रथम हमें उंगलियों में तत्वों का ज्ञान होना अति अनिवार्य है, तभी हम हस्त मुद्रा को बहुत अच्छे से सहज रूप से कर सकते हैं। इसे याद रखने का बहुत ही सरल तरीका है। सबसे जो छोटी उंगली है, स्मॉल फिंगर, कनिष्ठिका उंगली, यह हमारे जल तत्व का प्रतीक है। उसके उपरांत आती है रिंग फिंगर, अनामिका, यह हमारे पृथ्वी तत्व का प्रतीक है, जिससे हम बिंदी लगाते हैं, पृथ्वी तत्व का प्रतीक है। जो सबसे ऊंची उंगली है मध्यमा, मिडिल फिंगर, आकाश ऊंचा होता है, इससे हम याद रख सकते हैं, यह आकाश की प्रतीक है। चौथी उंगली है हमारी वायु। जब हमें किसी को कुछ बोलना होता है तो हम इस तरह से चंचलता दिखाते हैं, तो यह वायु के प्रतीक है, अर्थात चंचलता।
ठीक उसी प्रकार ये जो अंगूठा है यह अग्नि का प्रतीक है। जब कोई कार्य करने जा रहा है तो हम कहते हैं ऑल द बेस्ट, आप उसको ऊर्जा दे रहे हैं, आप उसको अग्नि दे रहे हैं, तो यह अग्नि का प्रतीक मानी गई है। यदि आपको इसको आप भली प्रकार समझ लें, आप पेन से इसे अपने हाथ उंगलियों पर लिख भी सकते हैं, आपको बहुत अच्छे से यदि समझ आ जाएगा तो आप बहुत अच्छे से इसे कर पाएंगे। एक एक करके हम अब उन मुद्राओं के बारे में विस्तार से चर्चा करते हैं। सर्वप्रथम हम वरुण मुद्रा लेते हैं। वरुण अर्थात जल। जल के लिए आपको आपकी जो स्मॉल फिंगर है उसके ऊपरी भाग को अंगूठे के ऊपरी भाग से केवल मिलाना है। दोनों हाथों में इस प्रकार लगाएं। सहज अवस्था में आप उसे अपने घुटने पर रख लें। लंबी गहरी श्वास प्रश्वास रहें, सहजतापूर्वक इसे करें। जल का गुण होता है शीत, मंद, रस, द्रव तथा इसका गर्म होता है गीला करना, चिकनापन, परस्पर जोड़ना, मृदुता, तृप्ति। इनके गुण और कर्म के आधार पर ही हम इनके लाभ को जान सकते हैं। जैसे किसी को जल की कमी हो गई है तो जल की कमी से होने वाले सभी रोग दूर होते हैं, जिन्हें डिहाइड्रेशन में लाभदायक है, दस्त, दस्त लगी हुई है जिन्हें, उन, उनमें भी यह बहुत अधिक लाभकारी है। शरीर में खिंचाव हो रहा है तो उस खिंचाव को भी दूर करता है। साथ ही चर्म रोग, रक्त विकार, जिनको अक्सर ये कहा जाता है कील मुहासों की समस्याएं होती हैं, यदि वह वरुण मुद्रा कम से कम 25 से 30 मिनट लंबे समय तक लगा के रखें, लंबी गहरी घुटने पर रखें, मेरुदंड आपका सीधा रहे, लंबी गहरी श्वास प्रश्वास लेते रहें, आप श्वास ले रहे हैं, श्वास छोड़ रहे हैं, केवल सजगता और उससे जो संवेदनाएं उत्पन्न हो रही है, जब आप जैसे ही मुद्रा लगाते हैं तो आपके नर्वस सिस्टम में, आपकी नस नाड़ियों में एक संवेदनाएं उत्पन्न होती है। आपके भीतर से जो बीटा किरणें निकल रही है वह अल्फा तरंगों में कन्वर्ट होती है, जिससे आपका मस्तिष्क धीरे-धीरे शांत होता चला जाता है, स्थिर होता चला जाता है। जिस गुण की, जिस तत्व की कमी है वह तत्व धीरे-धीरे विकसित होता चला जाता है। कुछ हस्त मुद्राएं ऐसी हैं जो शीघ्र लाभकारी होती है, लेकिन कुछ हस्त मुद्राएं ऐसी हैं जिनके प्रयोग में समय लगता है। अगला है आपका पृथ्वी मुद्रा। पृथ्वी मुद्रा के लिए आप अपने रिंग फिंगर पर आ जाएं। रिंग फिंगर की ऊपरी भाग को अंगूठे के ऊपरी भाग से स्पर्श कराना है, मात्र स्पर्श कराएं। जो इससे जो मुद्रा बनती है उसे पृथ्वी मुद्रा कहते हैं। इसका गुण होता है भारीपन, पृथ्वी अर्थात भारीपन, खरता, कठोरता, ठोस और स्थूल। इसका कार्य होता है वृद्धि करना, संघात, भारीपन, स्थिर और जड़त्व प्रदान करना। तो इनके गुण और कर्म को देखकर हम इनके लाभ को समझ सकते हैं। इनके लाभ हैं जैसे किसी को शारीरिक दुर्बलता है, किसी विद्यार्थी या बच्चे को शारीरिक दुर्बलता है, शरीर में वृद्धि नहीं हो रही है, तो उसके लिए आप पृथ्वी मुद्रा लगाकर रखें। जब 25 से 30 मिनट या 45 मिनट तक लंबे समय तक आप पृथ्वी मुद्रा लगाकर रखते हैं तो आपका जो शारीरिक दुर्बलता है धीरे-धीरे हटती चली जाती है, जीवनी शक्ति का विकास होता है, वजन बढ़ता है, जो बहुत अधिक दुर्बल हैं उनका शरीर में वृद्धि होती है, शारीरिक और मानसिक स्थिरता आती है, विटामिन की कमी भी दूर होती है, शरीर में कांति और तेजस्विता का विकास होता है। आइए, ये भी बताया गया है कि कोविड नाइन्टीन के दौर में जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है, जब हम पृथ्वी, जब हम यह मुद्रा लगाते हैं तो हमारी रोग प्रतिरोधक शक्ति में भी विकास होता है। अगला क्रम आता है तीसरी उंगली, हमारी सबसे मिडिल फिंगर, आकाश मुद्रा। आकाश मुद्रा के ऊपरी भाग को अंगूठे के ऊपरी भाग से आपको स्पर्श कराना है, जैसा पीपीटी में भी दिखाया गया है। आकाश अर्थात खालीपन, स्पेस। इसका विशिष्ट गुण है अप्रतिघात, मृदु, लघु, सूक्ष्म एवं श्लक्षण। इसके आधार पर इसके आप लाभ बता सकते हैं। आकाश की तन्मात्रा होती है शब्द, जो इसकी ज्ञानेंद्रियां हैं कान, तो इससे कान से संबंधित सभी रोग जैसे बहरापन, कान का दर्द, कान से गंधयुक्त पानी आना, हड्डियों की कमजोरी तथा हृदय रोग, इन सभी में आकाश मुद्रा बहुत ही अधिक लाभकारी है। इसका प्रयोग भी वही है, कम से कम 45 मिनट या 25 से 30 मिनट आप इसको लंबे समय तक लगा के रखें। आप अभी सुन भी रहे हैं तो आप इसका प्रयोग भी कर सकते हैं अपनी प्रकृति के अनुसार। अपनी प्रकृति के अनुसार आप खुद मुद्रा का चुनाव कर सकते हैं। अगला है वायु मुद्रा। वायु मुद्रा अर्थात जो इंडेक्स फिंगर है, तर्जनी उंगली है, उसको अंगूठे के मूल में लगाना है और अंगूठे से इसको प्रेस कर लेना है और अपने दोनों हाथों में इस तरह से करें, धीरे से उसे अपने घुटने पर रख लें, जैसा चित्र में भी दर्शाया गया है। वायु का गुण होता है रुक्ष, खर, लघु, शीत, विशद तथा सूक्ष्म। इसका कर्म होता है रुक्षता, ग्लानि, विचार, विशदता तथा लाघवता।
गुण और कर्म के आधार पर हम इसके लाभ को सहज रूप से समझ सकते हैं कि जब हम यह मुद्रा लगाते हैं तो वायु संबंधी सभी रोग में यह बहुत अधिक लाभकारी होता है। वात संबंधी सभी रोगों में यह बहुत ही गुणकारी है। साथ ही वायुकंपन, पोलियो, वायुशूल, पक्षाघात, रीढ़ की हड्डी का दर्द, रीढ़ की हड्डी की समस्याएं बहुत अधिक सभी को रहती है। जब वह वायु मुद्रा लगाते हैं तो उन्हें बहुत अधिक लाभ मिलता है। अगली मुद्रा हम आते हैं अग्नि मुद्रा। अंगूठे की तरफ हम आ जाएं। अंगूठा अग्नि का प्रतीक है। अग्नि में ऐसा क्षमता होती है कि उसमें कुछ भी मिलाया जाए वह रूपांतरित कर देती है। आप एक लकड़ी को भी डालें, कुछ भी डालें तो सोना भी डालें तो वह उसको रूपांतरित कर देता है। इतनी इसमें क्षमता होती है। तो इसका विशिष्ट गुण होता है उष्ण, तीक्ष्ण, मृदु, विशद। कर्म है इसका दाह, पाक, प्रभा और प्रकाश। किस तरह से इसे लगाएं? सर्वप्रथम आपकी जो रिंग फिंगर है उसको अंगूठे के मूल से लगाएं और इसको अंगूठे को प्रेस कर लें, जैसे इस तरह से दिखाया गया है चित्र में। अब इसके अग्नि के अनुसार हम इसके लाभ को भी समझेंगे। जैसे यह गर्म होती है तो यह शरीर के तापक्रम को नियमित करती है। शरीर में यदि भारीपन है, यदि बहुत अधिक ठंड लग रही है, तब आप अग्नि मुद्रा का अभ्यास करेंगे तो आपकी ठंडक दूर होगी, शरीर संतुलित होगा। यदि जिन्हें ओबिसिटी, मोटापे की समस्याएं हैं, यदि वह लंबे समय तक कम से कम 25 से 30 मिनट तक लगा कर रखें तो उनका मोटापा दूर होता है। यदि आप इसे लंबे समय तक लगाएंगे तभी यह लाभकारी होगा। केवल 10 मिनट 15 मिनट लगाने से यह लाभ नहीं देती। लंबे समय तक ही इसे आप लगा कर रखें और नियमित करें प्रातः एवं साय। साथ ही यह पाचन क्रिया को भी नियंत्रित करता है। जठराग्नि हमारी प्रदीप्त होती है, भूख को बढ़ाता है, रक्त में कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, मधुमेह और लीवर के जो दोष होते हैं उसमें भी यह अग्नि मुद्रा बहुत ही लाभकारी होती है। इस तरह से हमने पंच तत्वों से, हमने हमारे हाथ की पांचों उंगलियों से पांच तत्व, पांच तत्व मुद्राओं को हमने समझा। अब आप अपनी प्रकृति के अनुसार, आपकी प्रकृति कैसी है उसी के अनुसार आप इन मुद्राओं का अभ्यास करेंगे तो आपको बहुत अधिक लाभ होगा।